Hello guys, welcome to Techno Era. आज हमारे पास है Redmi 11 Prime 5G and Poco M4 5G, दोनों 5G device हैं। दोनों के डिज़ाइन की बात करूं तो दोनों दिखने में काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। दोनों में आपको प्लास्टिक बैक, प्लास्टिक फ्रेम मिलता है। अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करूं, दोनों मैट फिनिश के साथ आते हैं। और दोनों फोन्स की अगर थिकनेस की भी बात करूं तो दोनों में ही आपको 8.9 mm की थिकनेस मिल जाती है। और वेट की भी बात करूं दोनों फोन्स की तो वेट भी काफ़ी सिमिलर आता है दोनों का। दोनों में ही आपको 200 ग्राम वेट मिलता है, मतलब 200 ग्राम वेट आपको दोनों ही फोन्स में देखने के लिए मिल जाएगा। तो काफ़ी सिमिलर है। आपको जो हैंड फील है वो सिमिलर देखने के लिए मिल जाता है। जो मेन है वो डिज़ाइन आपको कौन सा अच्छा लगता है। आपको पोको में देखने को मिलेगा कि फिंगरप्रिंट्स दोनों में नहीं आते, दोनों में मैट है। जो पोको का ब्लैक पोर्शन है ऊपर का थोड़ा शाइनी है, उसमें आपको फिंगरप्रिंट्स देखने के लिए मिल जाते हैं। जो कैमरा पोर्शन है पोको का उसमें। बाकी दोनों में ही बिल्ड क्वालिटी सेम है। अब जो डिफरेंस है वो डिजाइन का है, तो डिजाइन मुझे ज़्यादा बेटर poco M4 5G का लगा है, जो येलो और ब्लैक का कॉम्बिनेशन है अच्छा है। बाकी नीचे की तरफ दोनों में आपको microphone, charging type C port और दोनों में स्पीकर ग्रिल देखने के लिए मिल जाएंगे। राइट हैंड साइड की बात करूं तो दोनों ही फोन्स में आपको पावर बटन जो साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट कवर करता है, volume up and down button देखने के लिए मिल जाते हैं। लेफ्ट हैंड साइड की बात करूं दोनों में ही सिम कार्ड ट्रे का ऑप्शन आ जाता है। अगर सिम कार्ड ट्रे की बात करूं तो Redmi 11 Prime 5G में आपको एक triple card SIM card tray मिलती है, जबकि Poco M4 5G में आपको भी same triple card SIM card tray मिल रही है। बाकी दोनों ही फोन्स में अप साइड में आपको 3.5 mm जैक और दोनों में आपको आईआर ब्लास्टर देखने के लिए मिल जाता है। डिस्प्ले भी आपको दोनों ही फोन्स में 6.58 इंचेस की एक IPS LCD display मिलती है, जो कि एक FHD plus display है। 90 हर्ट्ज का एक हाई रिफ्रेश रेट आता है, 180 हर्ट्ज का टर्न सैम्पलिंग रेट भी है। और जो प्रोटेक्शन है स्क्रीन में दोनों में ही कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का दिया है, जो कि काफी अच्छी बात है। बाकी दोनों ही एक सनलाइट डिस्प्ले है, तो आउटडोर में जो आपका ब्राइटनेस एडजस्टमेंट होने वाला है वो काफी अच्छा होने वाला है। तो दोनों में ही सिमिलर आपको एक डिस्प्ले मिल जाती है। बाकी दोनों ही फोन्स को हमने 90 हर्ट्ज पे यूज किया है, तो डिफरेंस है 60 हर्ट्ज से 90 हर्ट्ज पे वो देखने के लिए मिल जाता है। मतलब स्मूथ हो जाती है डिस्प्ले, जो टचेस है स्वाइप्स हैं काफी स्मूथली वर्क करते हैं। दोनों ही फोन्स में आपको एक वाटर ड्रॉप नॉच मिलती है। अगर पंच होल होता तो ज़्यादा अच्छा लगता है दिखने में। बाकी स्क्रीन टू बॉडी रेशो काफ़ी सिमिलर आता है, दोनों के बेजल्स वगैरह बिल्कुल बराबर है, कोई ऐसा डिफरेंस नहीं है। बाकी दोनों में आपका मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस ठीक ठाक आएगा, कलर्स काफ़ी सिमिलर हैं, कोई डिफरेंस नहीं है। डिस्प्ले आपको लगभग दोनों में ही सेम मिलती है। बाकी दोनों फोन्स की ऑडियो की बात करूँ, दोनों ही फोन्स में एक सिंगल मोनो स्पीकर मिलते हैं आपको। Redmi ने आपका 5G बोल के जो डबल स्पीकर देता है ज़्यादा मोस्टली फोन में वो नहीं दिया है, तो सिंगल स्पीकर है और बेस और लाउड ठीक ठाक है। बाकी दोनों में ही आपको दो वेरिएंट मिलते हैं, 464 एंड 6128। दोनों ही फोन्स में आपको LPDDR4X RAM मिल जाती है, UFS 2.2 दोनों ही फोन्स में आता है। अगर दोनों फोन्स के प्रोसेसर की बात करूँ तो MediaTek Dimensity 700 आता है, जो कि एक 5G chipset है।
सेवन एम एम फैब्रिकेशन पे वर्क करता है, प्लस आपको सेवन फाइव जी बैंड दोनों ही फोन्स में देखने के लिए मिल जाता है। तो जिस प्राइस रेंज में आते हैं दोनों ही फोन्स, तो सेवन फाइव जी बैंड्स मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छे हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। एस एन एस ए दोनों को सपोर्ट करता है, मतलब डुअल मोड फाइव जी का आपको सपोर्ट मिल जाता है इस प्राइस रेंज के हिसाब से। तो फाइव जी कनेक्टिविटी के हिसाब से कोई दिक्कत नहीं आने वाली है दोनों ही फोन्स में। साथ में दोनों ही डुअल फोर जी वोल्टी है, करियर एग्रीगेशन का सपोर्ट मिलता है, मतलब फोर जी प्लस का आपको सपोर्ट देखने के लिए मिल जाएगा। बाकी ब्लूटूथ फाइव पॉइंट वन दोनों ही फोन्स में आता है, तो कनेक्टिविटी भी ठीक ठाक है। बाकी डे टू डे यूज़ में दोनों में कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। जो आपका ऐप ओपनिंग है, मल्टीटास्किंग है, आ, थोड़ी बहुत आप गेमिंग भी कर सकते हो, तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस आने वाला है, कोई ऐसी दिक्कत नहीं आने वाली है। बाकी दोनों ही फ़ोन्स की गेमिंग की बात करूँ तो बीजीएमआई खेला पहले, Redmi 11 Prime की बात करूँ तो आपका स्मूथ प्लस अल्ट्रा तक जाता है, मतलब फोर्टी एफ पी एस की गेमिंग कर सकते हो, तो ठीक ठाक सा एक्सपीरियंस था। मतलब इतना ज़्यादा आप गेमर हो तो उस हिसाब से नहीं बोलूँगा, पर एक एवरेज गेमिंग के लिए ठीक ठाक है। चाहे आप बीजीएमआई खेलो, फ्री फायर खेलो, तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। उसके बाद अगर poco M four five G की बात करूँ तो सिमिलर आपको सेम प्रोसेसर मिल रहा है, लगभग सेम गेमिंग एक्सपीरियंस, सब कुछ सेम ही लगा, मतलब कोई डिफरेंस नहीं लगा। ऐसा लगता है उसी फ़ोन में खेल रहे होगे आप जो इलेवन प्राइम है, तो बिल्कुल सिमिलर एक्सपीरियंस है दोनों में ही। तो प्रोसेसर के हिसाब से भी दोनों सेम आते हैं, तो कोई ऐसा मेजर डिफरेंस दोनों में ही देखने के लिए मिलता। दोनों में एक एवरेज सी परफॉर्मेंस आपको देखने के लिए मिल जाएगी। दोनों में डुअल कैमरे का सेटअप मिलता है। इसमें फिफ्टी एम पी का मेन कैमरा आता है, टू एम पी का डेप्थ सेंसर, और दोनों ही फोन्स में आप ten eighty P thirty F P S तक वीडियोस भी रिकॉर्ड कर सकते हो। बाकी फ्रंट कैमरे की बात करूँ तो एट एम पी का आपको एक सेल्फी कैमरा मिल जाता है दोनों ही फोन्स में, और फ्रंट में भी आप ten eighty P thirty F P S पे वीडियोस रिकॉर्ड कर सकते हो। कुछ कैमरा सैंपल्स की बात करूँ, दोनों में ही काफ़ी अच्छे कलर हैं, डिटेल्स भी अच्छी हैं, थोड़े कलर थोड़े से पंची निकल के आते हैं। बाकी इसमें देखने के लिए मिलेगा कि आपको ज़्यादा बेटर पोको एम फोर की फोटो देखने के लिए मिल जाएगी, और पोको एम फोर अगेन इस फोटो में भी मुझे ज़्यादा बेटर देखने को मिला है। डिटेल्स अच्छी हैं, कलर्स थोड़े ज़रूर बूस्टेड हो रहे हैं पोको एम फोर में, पर डिटेल्स भी ज़्यादा बेटर दे रहा है। और इसमें थोड़ी सी वाइट बैलेंस की कमी लगी है मुझे Redmi 11 Prime में, जबकि पोको एम फोर ने ज़्यादा बेटर फोटो कैप्चर की है। अब थोड़ी चीज़ें चेंज हो जाती हैं, थोड़ा सा आपको रेडमी में देखने को मिलेगा कि अच्छे से, अ, शेडोज़ को मैनेज कर रहा है, जबकि पोको एम फोर थोड़ा सा स्ट्रगल करते हुए दिखा है मुझे। बाकी दोनों में वीडियोज़ आप काफ़ी सिमिलर कर सकते हो, मतलब कि कोई ऐसा डिफरेंस नहीं है, दोनों में ही आपको कोई ज़्यादा स्टेबल देखने के लिए नहीं मिलता, और एक्सपोजर को भी दोनों ठीक ठाक सही मैनेज करते हैं, कोई ऐसा ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। बाकी दोनों ही फोन्स में आपको फाइव थाउजेंड एम एच की एक बड़ी बैटरी मिलती है, मतलब पाँच हज़ार एम एच की एक बैटरी दोनों ही फोन्स में देखने के लिए मिल जाती है। पर जो चार्जिंग स्पीड है वो सिर्फ एटीन वॉट आती है, मतलब जो बॉक्स में आपका चार्जर मिलता है वो twenty two point five watt का मिलता है, बट जो फ़ोन सपोर्ट करता है वो सिर्फ एटीन what करता है। तो ये थोड़ा सा मुझे समझ नहीं आता कि जब आप twenty two point five watt box में दे ही रहे हो तो चार्जिंग भी सपोर्ट कर ले फ़ोन उतना ही, तो ज़्यादा बेटर रहता है। फिंगरप्रिंट की बात करूँ, दोनों में आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, तो फटाफट से सेटअप कर सकते हो आप, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। यूज़ की बात करूँ तो दोनों फटाफट से अनलॉक हो जाते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। आप सिंगल टैप पे भी कर सकते हो और हार्ड प्रेस पे भी कर सकते हो। बाकी दोनों ही फोन की फेस अनलॉक की बात करूँ तो ये मुझे कुछ समझ नहीं आया, इसमें बिल्कुल आप घुसी जाओगे तो आपका अनलॉक हो जाएगा। बाकी तो दोनों में मुझे थोड़ी सी ये दिक्कत लगी है कि काफ़ी आप अच्छे से देखोगे इसकी तरफ तभी अनलॉक होता है, थोड़ा बहुत भी आप इधर उधर हो तो आपका अनलॉक नहीं कर पाता है प्रॉपरली, तो ये थोड़ा सा इशू लगा है। बाकी दोनों फ़ोन्स की OS की बात करूं तो दोनों में ही आपको MIUI 13 देखने के लिए मिल जाता है, जो कि बेस्ड एंड्रॉइड 12 पर। दोनों ही फ़ोन्स में आपको वन जी बी रैम एक्सपेंशन का ऑप्शन मिलता है, आप वन जी बी रैम वर्चुअली बढ़ा सकते हो, तो उसका आपको बेनिफिट मिले या नहीं मिले पर आपको ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। बाकी दोनों फ़ोन्स की और बात करूँ तो थोड़ा सा आपको स्लाइटली एक अपडेटेड मिल जाता है। आपको Redmi 11 Prime अगर कंपेयर करूँ तो आपको एक अपडेट मिल जाती है, तो थोड़ा सा अपडेटेड है। आपको एक अपडेट के बाद कि आपको डायरेक्टली अनइंस्टॉल करने का ऑप्शन poco M4 में मिल जाएगा, जो फिलहाल नहीं आता है, आपको अंदर जाके अनइंस्टॉल करना पड़ता है। पर ऐप शेयर करने का ऑप्शन दोनों ही फ़ोन्स में आता है, तो ये अच्छा है कि आप डायरेक्टली ऐप शेयर कर सकते हो दोनों ही फ़ोन्स में से। बाकी अनइंस्टॉल की बात रही तो जो आप आइकन से अनइंस्टॉल कर सकते हो वो फिलहाल Redmi 11 Prime में कर सकते हो, और Poco M4 में आपको एक अपडेट के बाद ये ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, तो उसमें कोई ज़्यादा बड़ा इशू नहीं है। बाकी दोनों ही फ़ोन्स में आपको जो MIUI 13 मिलता है ठीक ठाक सा है, ज़्यादा एड्स वैड्स देखने के लिए अब नहीं मिलते हैं। तो OS की बात करता हूँ तो वो भी दोनों में ही सेम आ जाता है, तो उसमें भी कोई डिफरेंस नहीं है। बाकी क्या लगता है मुझे दोनों फ़ोन्स में से कौन सा फ़ोन आपको लेना चाहिए और कौन सा नहीं, तो दोनों ही फ़ोन सेम ही है। वही आपको Redmi 11 Prime मिलता है, वही आपको चेंज करके डिज़ाइन करके पोको दे दिया है, तो वही गेम खेलती है कंपनी। तो दोनों तरफ से सेल है, कोई भी परचेस कर लो, जाना तो Xiaomi पे भी है। तो आप देख लो कि आपको कौन सा फ़ोन अच्छा लगता है। दो अब एक ही डिफरेंस है, इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। सीधा लॉजिक ये है कि जिसका डिज़ाइन अच्छा लग रहा है वो ले लो। तो डिज़ाइन वाइज मुझे ज़्यादा अच्छा लग रहा है Poco M4 5G, बाकी आपके पर्सनल चॉइस है। बाकी कोई डिफरेंस दोनों में नहीं आता है, दोनों ही फ़ोन सेम है। प्राइसिंग की बात करूँ तो फोर सिक्सटी फोर दोनों ट्वेल्व ट्रिपल नाइन के आते हैं और सिक्स वन ट्वेंटी एट दोनों ही फ़ोन फोर्टीन ट्रिपल नाइन के आते हैं। तो एक तेरह हज़ार का, एक पंद्रह हज़ार का है। बाकी फ़ोन तो एक ही है, ब्रांड भी एक ही है। अगर आप घूम फिर के जाओ तो, तो उस हिसाब से बोलूँगा कि कोई भी ले लो, डिज़ाइन जिसका अच्छा लगे वो परचेस कर लो। बाकी हमारी वीडियो कैसे लगी हो, अगर थोड़ी सी भी हेल्प हुई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना।